एपिसोड नंबर 25 की स्टार्टिंग होती है और चंगवन हैरानी से कहता है, रुको, क्या मैं शादी कर लूँगा? तुम्हारा क्या मतलब है? फिर वान भाई उससे कहती है याओ याओ ने मुझसे कहा कि तुम मुझसे शादी करना चाहते हो। तभी वहाँ याओ याओ एंटर होते हुए कहती है, चंगवान और उसकी आवाज़ सुन दोनों पीछे मुड़ते हैं और याओ याओ कह रही होती है, चंगवान आप मेरे डैड के डॉक्यूमेंट्स घर पर ही भूल गए थे तो मैं पूरा रास्ता भर आपका पीछा करती रही और आखिरकार आप मुझको मिल ही गए। और फिर उसकी नज़र वान भाई पे पड़ती है और फिर वो चिल्लाते हुए कहती है, वान भाई तुम यहाँ पर? वान भाई उससे कहती है, मैं यहाँ अपनी ग्रैंडमा से मिलने आई हूँ, क्यों क्या तुम्हें कोई दिक्कत है? और वहीं यायो चांगवन का हाथ पकड़ते हुए कहती है, मैं तुमको आखिरी बार चेतावनी दे रही हूँ, तुम चांगवन को सेड्यूस करना बंद करो और तुम उससे दूर रहो। और वहीं वान भाई गुस्से से मन में कहती है, मैं उसको सेड्यूस बिल्कुल नहीं कर रही हूँ। फिर चांगवन कहता है, यहाँ से दफ़ा हो जाओ। और फिर यायो कहती है, क्या तुमने सुना नहीं? चांगवन ने कहा कि तुम यहाँ से दफ़ा हो जाओ। फिर चांगवन यायो को धक्का देते हुए कहता है, मैंने तुमसे कहा, तुम यहाँ से दफ़ा हो जाओ। और चांगवन के धक्का देने से यायो नीचे गिर जाती है और वो कहती है, मैं यहाँ से नहीं जाऊँगी और तुम मेरे साथ ऐसा क्यों कर रहे हो? और फिर चंगवन वान भाई का हाथ पकड़ता है और उसे ले जाते हुए कहता है, ठीक है, अगर तुम नहीं जाऊँगी तो हम दोनों यहाँ से चले जाएँगे। और वहीं यायो कह रही होती है, चंगवन मत जाओ। और फिर वो दोनों बाहर आ जाते हैं और चंगवन फेंग से कहता है, तुम उससे निपटो। तब फेंग उससे कहता है, ओके प्रेसिडेंट। और फिर फेंग जाकर यायो के हाथ से वो एनवलप लेते हुए कहता है, मुझे माफ़ करिएगा मिस यायो, लेकिन मुझे ये डॉक्यूमेंट दे दीजिए। फिर फेंग उससे वो एनवलप ले लेता है और वो तीनों ही वहाँ से जाने लगते हैं और वहीं याओ याओ मन में कह रही होती है, वान भाई बस तुम इंतज़ार करना कि अब मैं तुम्हारे साथ क्या करती हूँ। और फिर हमें कुछ देर बाद का समय दिखाया जाता है जहाँ वान भाई चंगवन से कह रही होती है, याओ याओ तुमसे शादी करने जा रही है, तुमको उसके साथ ऐसा बर्ताव नहीं करना चाहिए था। तब चंगवन उससे कहता है, क्या वो मुझसे शादी करेंगी? नहीं, वो इसके लायक बिल्कुल नहीं है। ये सुन वान भाई चैन की सांस लेती है और मन में ही कहती है, इससे पता चलता है कि याओ याओ ने मुझसे झूठ बोला था कि चांगवन उससे शादी कर रहा है। और फिर चांगवन जाकर एक डॉक्टर के पास खड़ा हो जाता है और वान भाई से कहता है, तुम वहाँ खड़ी क्या देख रही हो? तुम्हारी ग्रैंडमा के डॉक्टर ये रहे। फिर वान भाई उसके पास जाती है और कहती है, हेलो डॉक्टर, मेरा नाम वान भाई है और मेरी ग्रैंडमा की कंडीशन कैसी है? तो वो डॉक्टर अपना मास्क हटाते हुए कहता है, मिस वान भाई, आपकी ग्रैंडमा की कंडीशन पहले से बेहतर है। और वहीं वान भाई सिनेन को वहाँ देख घबराते हुए कहती है, तुम? फिर सिनेन उससे कहता है, तुम मुझे डॉक्टर सिनेन कहो। और वहीं वान भाई मन में कह रही होती है, क्या ये वही व्यक्ति है? और फिर चोंगवन कहता है, वो कुछ ही दिन में तुम्हारी ग्रैंडमा के ऑपरेशन का ऑपरेटर बन जाएगा। और फिर वान भाई चंगवन का हाथ पकड़ती है और सिनेन से कहती है, प्लीज़ दो मिनट हमको कुछ बातें करनी है। और फिर वान भाई चंगवन को एक तरफ़ ले जाकर उससे कहती है, क्या वो सच में ऐसा कर सकते हैं? लेकिन मुझे नहीं लगता कि उन पर विश्वास किया जा सकता है। और किसी दूसरे डॉक्टर के बारे में क्या ख्याल है? और वो ज़्यादातर नाइट क्लब में रहता है और उससे भी ज़्यादा एक्सपीरियंस डॉक्टर है मिडिल एज के। और वही सिनेन को कुछ समझ नहीं आ रहा होता है। और गाइस के साथ एपिसोड नंबर 25 यहाँ एंड होता है। पसंद आए तो लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें। मिलते हैं आपको जल्दी नेक्स्ट एपिसोड में।